Hello friends, welcome back to my channel. जय माता दी, राधे राधे। तो चलिए आज हम idli की रेसिपी लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हमने इसमें उड़द की दाल, दो कटोरी के करीब हमने इसमें उड़द की दाल ले ली और इसे हम अच्छे से धुल करके और ओवरनाइट तक सोक करने के लिए रख देंगे। आप चाहो तो बिना छिलके वाली भी ले सकते हो। ये छिलके वाली है तो इसे हमें अच्छे से साफ़ कर लेना है। दो कटोरी के करीब हमने उड़द की दाल लिए थे, तो अब हम चार कटोरी के करीब उसमें चावल लेंगे। चावल जितना पुराना होगा तो आपकी idli उतनी ही स्पंजी और अच्छी बनेगी। वैसे मार्केट में idli का अलग चावल आता है, आप वो भी ले सकते हैं। इसे भी हम ओवरनाइट तक के लिए धुलकर अच्छे से सोक करने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए दाल हमारी फूल चुकी है और हमने इसे अच्छे से साफ़ करके धुल के सारे छिलके इसके हटा दिए हैं। तो अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। उड़द की दाल का जो पेस्ट होगा वो बिल्कुल ही फाइन पेस्ट होगा, उसमें कोई भी दुरदुरापन नहीं होगा। तो ये पूरा पेस्ट जो होगा उसका पूरा एकदम चिकना बनेगा। तो आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके हल्का सा पानी डाल करके और ग्राइंड कर लीजिए। तो ये देखिए उड़द की दाल का पेस्ट बनकर तैयार है। इसे हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से इसका फाइन पेस्ट, ज़रा भी दाने नहीं होंगे उसमें। इस तरह से तैयार करना है। ये है चावल, तो अब इसे भी हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। पर चावल का जो पेस्ट होता है वो थोड़ा सा दुरदुरा होता है, बहुत ही कम, पर थोड़ा सा उस उसके जैसा फाइन नहीं होता, ये थोड़ा सा दुरदुरापन होता है। इससे idli बहुत ही स्पंजी बनती है। इसमें हमने थोड़ा पानी ऐड कर दिया ताकि हम चावल को अच्छे से पीस सकें। तो इसे भी हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया। तो आप देख सकते हैं चावल का पेस्ट हल्का सा दुरदुरापन है इसमें। तो अब सभी को अच्छे से हम जो भी दोनों पेस्ट को हमें मिलाकर अच्छे से फेंटना है ताकि वो अच्छे से एक दूसरे में मिल जाए। बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो हम इसमें एक गिलास के करीब, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कितनी ज़रूरत है पानी की idli के बैटर के लिए। तो ऐसे पानी मिला करके आप अच्छे से फेंट कर उसको जितना अच्छा फेंटेंगे आप, आपकी idli उतनी अच्छी बने। तो देखिए इस तरह से बैटर होगा इसका। तो आप देख सकते हैं इस तरह से इसको पानी डाल के करना है। तभी हमारा ये idli का बैटर तैयार है। अब हम इसे ओवरनाइट के लिए रख देंगे साइड में, ताकि हमारी जो ये बैटर है वो अच्छे से फर्मेंट हो जाए। तो आप देख सकते हैं कितना बैटर था और पूरा फूल कर पूरा ऊपर तक भर गया है। तो ये देखिए कितने स्पंजी हो गए हैं पूरे ऊपर। तो आप चाहो जितना बनाना तो आप उसको ऊपर से अलग कर लीजिए और आप और स्टोर करके फ्रिज में आप रख सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए इस तरह से है। तो अब हम इसमें एक चम्मच के करीब नमक ऐड करेंगे और नमक को अच्छे से मिला लेंगे। देखिए बैटर कितना फ्लफी हो गया है। अगर आपको इस स्टेज पे लग रहा है कि थोड़ा सा बैटर हमारा गाढ़ा है तो आप पानी ऐड कर सकते हैं। ये है idli का मोल्ड। इसको हम अच्छे से ऑयल लगा करके ग्रीस कर लेंगे। अब बैटर को हम इसमें मोल्ड में फिल कर देंगे। तो ये पानी हमने गर्म होने के लिए रख दिया था, तो पानी हमारा गर्म हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें रख देंगे और इसको ढक देंगे। मीडियम फ्लेम पे आप रखिए, पंद्रह मिनट बीस मिनट लगेंगे और आप ये idli बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देखिए बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है, आप इसे चेक कर सकते हैं। नाइफ बिल्कुल सूखा था।
तो अब इसे थोड़ी देर तक के लिए ठंडा होने देंगे, फिर हम इसे मोल्ड से निकालेंगे तो बहुत अच्छे से निकल जाएगी। तो आप चटनी के साथ, नारियल के चटनी के साथ आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार आप ज़रूर बनाइए। तो अब मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको कितने फ्लफ़ी बने हैं। ये देखिए, बहुत ही स्पंजी और मुँह में घुल जाने वाली idli बनकर तैयार है। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने कमेंट हमारे साथ शेयर करें।